हेलो दोस्तों, हेलो मेरी प्यारी सिस्टर, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार पुनः बहुत बड़ी खुलासा करने के लिए, बहुत बड़ी जानकारी अपडेट दिखाने के लिए मैं आपके साथ जुड़ चुका हूं। BTSC 10709 ANM का काउंसलिंग कब तक आएंगे, क्या काउंसलिंग का डेट अभी जो एक रिलीज किया गया है क्या वो सच में सही है या गलत है, उस पर हम लोगों को विचार करना होगा। दोस्तों रात में मैंने लाइव आया था BTSC ANM से संबंधित बहुत सारे प्रश्नों को अपने जो मेरे पास नॉलेज था उसके अकॉर्डिंग मैं आपको सॉल्व कर रहे थे और रात में ही मैंने बोल दिया था सेम टू सेम बात वही पेपर में आज आ चुका है। सारे लोग बताए हैं अपने तरीके से, मैं आपको बता देता हूँ ये जो पेपर में छापा गया है उसमें कितनी सच्चाई है, क्या सच में वो सही है या गलत है, पूरी चीज़ देखना है। ANM result के साथ काउंसलिंग भी होगा बिल्कुल रूप से। चलिए पूरी जानकारी कंप्लीट करते हैं। साथियों सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं, आज का प्रभात खबर पटना का देख लीजिएगा, पटना संस्करण में ये चीज़ दिया हुआ है, थोड़ा गौर से देखिएगा, खुद को भी समझिएगा क्योंकि आप लोग उतना समझदार तो ज़रूर हैं ही। अगले माह बनेगी ANM counselling की मेधा सूची। देखिए अगले माह ANM counselling की मेधा सूची, यानी काउंसलिंग के लिए मेधा सूची कब बनेंगे तो अगले माह बनेंगे, ये बात है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग ये भी देखिए, अगले माह ANM counselling के लिए मेधा सूची जारी होगा। इन दिनों इसका निर्माण तेजी से चल रहा है। दस हजार रिक्तियों के लिए पचास हजार आवेदक हैं। हर एक आवेदन का स्क्रूटनी कर उनके शैक्षणिक प्रमाण पत्र, कार्य अनुभव आदि के आधार पर विज्ञापन में उल्लेखित शर्तों के अनुरूप उनको अंक दिया जा रहा है। इसी के आधार पर उनकी मेधा सूची तैयार की जाएगी और आरक्षण श्रेणीवार विभिन्न श्रेणियों में रिक्त पदों से तिगुने अभ्यर्थियों को आमंत्रित करते हुए कुल तीस हजार अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में बुलाया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप एक दो चीज़ देख लीजिए, दस हज़ार रिक्तियाँ लिखा है जबकि दस हज़ार सात सौ नौ रिक्तियाँ हैं, जबकि ये प्रभात खबर है, एक अच्छी न्यूज़पेपर है, इसे सही सही पूरी लिखनी चाहिए। यहाँ पे सिर्फ दस हज़ार यानी कि दस हज़ार सात सौ नौ होगा, इतना भी मिस्टेक नहीं। अगर तिगुने कैंडिडेट को किया जाएगा तो यहाँ पर बत्तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस कैंडिडेटों को बुलाया जाना है, तो ये भी इन लोगों को लिखना था, लेकिन यहाँ पर सिर्फ तीस हज़ार लिखे हैं तो कोई बात नहीं, ये दस हज़ार ही यहाँ पर लिए हैं, इसलिए यहाँ पर तीस हज़ार लिए हैं तिगुना कैंडिडेटों का, तो इसके लेकर के कोई बात नहीं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको मैं बता दूँ कि आ, कार्य बहुत सारे हो भी चुका है और मैंने रात में आपको बताया था कि चेयरमैन सर को चले जाने के बाद जो भी कार्य हुए थे वो चेयरमैन सर के देखरेख में हुआ था और अभी उप सचिव अपने हैंडल से इसको देखेंगे, इसलिए थोड़ा सा विलंब हो रहा है। मैंने ये बात रात में ही बोला था, बिल्कुल खोल करके बोला था और आज पेपर में देखिए आ चुका है, अगले माह होंगे ANM counselling. तो बिल्कुल रूप से अब आप लोग निश्चिंत हो जाइए कि काउंसलिंग कब तक होंगे। इस महीने में मैंने रात में भी बोला था कि कोई संभावित नहीं है, अब जो भी होगा नेक्स्ट मंथ होने की चांसेज है। खैर बात दोस्तों, ये ऑफिशियल नोटिस कहीं पर जारी नहीं किया गया है, ये प्रभात खबर में है और प्रभात खबर में आते ही रहते हैं, इसलिए थोड़ा सा जब तक ऑफिशियल नोटिस अपडेट नहीं आ जाते हैं तब तक हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पर बने रहेंगे। लेकिन यहाँ पर एक उम्मीद अब आप लोग नेक्स्ट मंथ ही लगा सकते हैं।
इस मंथ में कोई चांसेज नहीं के बराबर बनते हैं। बाकी अब बीटीएससी डिपार्टमेंट क्या करते हैं उन पर भी डिपेंड पड़ता है, हम लोगों को इंतज़ार करना पड़ेगा कि अब कब तक होंगे। लेकिन आप लोग से मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग थोड़ा सा थोड़ा बहुत कैंडिडेट यहाँ पर बीटीएससी से आप लोग पूछिए, लगातार बने रहिए, क्योंकि आप लोग जब तक बने नहीं रहिएगा तो उन लोग को लगेंगे कैसे कि एएनएम यहाँ पर परेशान हो रहे हैं रिजल्ट को लेकर के। तो थोड़ा सा आप लोग भी उनसे जुड़े रहिए, लगातार पूछते रहिए, जिससे कि वो लोग भी आप लोग को बता सके कि क्या चल रहे हैं, कब तक चल रहे हैं, कब तक क्या प्रक्रिया होने वाले हैं। तो ये आपकी दायित्व भी बनता है और आपकी ये अधिकार भी है, तो आप लोग चाहेंगे तो पूछ सकते हैं। तो अब हम लोग देख लिए ये आज का पेपर का कटिंग का न्यूज़ है। अब हम लोग देखते हैं कि क्या सच में नेक्स्ट मंथ में हो पाते हैं या नहीं हो पाते हैं। दोस्तों अगर नेक्स्ट मंथ में काउंसलिंग शुरू नहीं होते हैं तो हम सारे कैंडिडेट मिल करके एक बार बिल्कुल रूप से बीटीएससी डिपार्टमेंट से एक बार मांग करेंगे कि हम लोगों को कम से कम एएनएम की काउंसलिंग तो करवा लीजिए, क्योंकि बत्तीस हज़ार कैंडिडेटों को काउंसलिंग करवाना, फिर सभी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना, रिजल्ट फाइनली तैयार करना, इन सारी चीज़ों करने में बहुत सारे टाइम लगेगा। तो काउंसलिंग कम से कम स्टार्ट हो जाएगा तो बहुत सारे काम आगे चलते रहेंगे। तो बिल्कुल रूप से अब हम लोग इंतजार कर लेते हैं, ज़्यादा दिन रहा भी नहीं इस मंथ का और थोड़ा सा लंबी वैकेंसी है तो यहाँ पर टाइम लगेगा ही। चलिए आप लोग समझ गए होंगे आज का पेपर कटिंग में क्या दिया हुआ था, पूरी जानकारी आपको मैंने बता दिया हूँ। इसी तरह से कोई और नई न्यूज, कोई नई जानकारी अपडेट आती है तो सबसे पहले जानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करिए अपने भाई चंदन का चैनल और सपोर्ट भी करते हैं आप लोग, इसी तरह से करते रहें। Thank you.